नमस्कार, आप सभी का स्वागत है सहस्त्रार साधना केंद्र में। आज हम जानेंगे कि जो आश्रम का निर्माण संस्था द्वारा किया जा रहा है वह कहाँ तक पहुँचा और आप सभी कब से संस्था में आके kriyayoga ध्यान sadhna का प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं। वर्तमान समय में आप जो देख रहे हैं यह एक थ्री डी एनिमेशन वीडियो है जिसको पूर्व में अपलोड किया गया था। आप पुरानी वीडियो में भी जाकर इसे देख सकते हैं। अभी जो वर्तमान समय में आप आश्रम का दिव्य स्वरूप देख रहे हैं, इसमें आश्रम के चारों ओर हरियाली है। यह मुख्य बिल्डिंग है, सामने हवन क्षेत्र है, उस ओर गौशाला है और आप सभी का निर्माण कार्य देख पा रहे हैं। और यह पीछे लगभग 100 एकड़ से बड़ा घना जंगल है जिसे आपने अभी-अभी इस वीडियो के माध्यम से देखा है। यह प्रथम दिवस की तस्वीर है जिस दिन भूमि आश्रम हेतु क्रय की गई थी। उसके बाद इस पूर्ण भूमि को बराबर किया गया और इसमें निर्धारित मात्रा में पानी आदि रखा गया जिससे वृक्षारोपण किया जा सके। इसके बाद यहाँ पे एक बाउंड्री वॉल बनाई गई एंट्री के लिए, यहाँ पे गेट आदि लगाए गए, उसको पूर्ण किया गया जिससे एक सुरक्षा बनी रहे आश्रम में आने जाने वाले लोगों के लिए। आप देख पा रहे हैं इस समय तक गेट आदि लग चुका था, बिजली का कनेक्शन हमें प्राप्त हो चुका था। इसके बाद इसकी जो सुंदरता बढ़ाने हेतु रंगाई पुताई का कार्य पूर्ण किया गया और इसके बाद फिर वृक्षारोपण का कार्य किया गया जिसमें फल, फूल एवं कुछ सब्जियों के पेड़ लगाए गए हैं आश्रम में, जिससे जो भी साधक यहाँ पर आएँ एकदम ऑर्गेनिक भोजन प्राप्त कर सकें। अब आप देख पा रहे होंगे कि पूरे आश्रम में किस प्रकार से हरियाली हो गई है। इसके बाद यहाँ पर एक हैंड पंप लगाया गया जिससे यहाँ पर पानी की प्राप्ति की जा सके लगातार, और सबसे पहले हवन क्षेत्र का निर्माण किया गया। यह एक्सकेवेशन का वीडियो है जिस समय यहाँ पे खुदाई शुरू की गई और आप कुछ चित्र भी देख पाएंगे एक्सकेवेशन के। धीरे-धीरे इसमें पीसीसी की गई, फुटिंग डाली गई और इसके कॉलम खड़े किए गए। जैसा कि आप शायद जानते होंगे, मैं स्वयं से सिविल इंजीनियर हूँ, इस वजह से इस कार्य को मैंने जितनी अत्यधिक सुरक्षा के साथ हम कर सकते हैं, जिससे लंबे से लंबे समय तक यह प्रक्रिया चलती रहे आश्रम में, उस हिसाब से किया गया, जिसमें कॉलम की फुटिंग्स लगभग 5 फीट नीचे तक ले गए और उसके बाद यह जो सबसे सुरक्षित निर्माण किया जा सकता था एमएस के द्वारा, उसको किया जा रहा है, जिसमें आपके 4 कॉलम्स और एक बड़ा, आप देख पा रहे हैं कि हाइड्रा के माध्यम से इसको उठा के ऊपर रखा जा रहा है और कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर हवन क्षेत्र के लिए तैयार हुआ जो कि लगभग 25 फीट टॉप तक ऊंचा है। और इसमें उसके बाद शेड लगाया गया जिसमें आप कवरिंग देख पा रहे होंगे इसमें।
और धीरे-धीरे यहाँ पर वास्तु के अनुसार किस तरीके से किस स्थान पे कुंड होने चाहिए उसको निर्धारित किया गया है और जिसके लिए धागे का उपयोग किया गया है। यहाँ पर हमारा हवन क्षेत्र और जो उसमें अंदर कुंड है उनका निर्माण हो चुका है। इसके बाद इसमें पत्थर आदि को लगाया गया। उसके बाद घिसाई का कार्य इसमें पूर्ण किया गया, जिससे जो भी साधक आए। और यहाँ पे ठंड में साधकों को बहुत ज़्यादा हवा बहुत ज़्यादा रहती है, उससे बचाव के लिए इसमें पर्दे लगाए गए हैं कि जो भी साधक यहाँ पे हवन करें उसे समझ सकें। और अब हम अंत में जानेंगे कि गौशाला और जो हमारी मुख्य बिल्डिंग है उसका कार्य कितना पूर्ण हुआ। अगले आप सभी Telegram के माध्यम से संस्था में संपर्क स्थापित कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और वह साधक जो किसी भी प्रकार से संस्था के आश्रम निर्माण में दान करना चाहते हैं, वह चाहे श्रम दान हो, आर्थिक दान हो, किसी भी प्रकार का दान हो, वह Telegram के माध्यम से जुड़ के जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, वरना स्वेच्छा से अपने अनुसार धनराशि प्रदान कर सकते हैं। धन्यवाद एवं नमस्कार।